निक्की तमबोली आज सोशल मीडिया पर ट्रेंट हो रही है लेकिन निक्की ने ऐसी क्या बाते कर दी जिसकी वज़े से बहुत सारे लोग उनसे नराज भी हुए है रुबीना नहीं खुद को विनर बनते देखना चाहती थी निक्की तमबोली जि हाँ कुछ ऐसी ही बात जो है निक्की तमबोली ने कह दी है क्या कहा है उन्होंने राहूल और रुबीना पर मैं हीना कुमावत फिल्मेंडो पर आपको बताऊंगी हाँ ही में निक्की ने एक इंट्रिब्यू दिया अगर मैं कहूं तो खटी मेटी फ्रेंड्शिप थी उसको सभी ने देखा और उनसे यही सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि राहूल ने मुझे बहुत बार हर्ट किया है और मुझे नहीं मालूम कि ऐसा क्यों हुआ मैं उससे एमोशनली अटैश्ट थी और इसलिए हमेशा उसके साथ मैं रहती थी मुझे उसे बहुत बार हर्ट किया है और जब भी मैं उसके पास जाती थी तो वो कहता था मुझे तो हर्ट नहीं हुआ तुम्हें किस बाद का हच हुआ इतना यह नहीं उनका यह भी कहना है कि उसने मुझे कई बार नॉमिनेट किया मैंने कभी भी उसको नंबर गेम के लिए इस्तमाल नहीं किया और वो आगे कहती है कि मैं एमोशनली जो है बहुत जादा राहुल से अटैश्ट थी उसने मेरे बिल्कुल भी यह सोचती हूँ कि मैं हाला कि बाहर आने के बाद उसके टच में नहीं हूँ, इतना ही नहीं वो आगे कहती है कि मैं अगर राहूल की बात करूँ तो राहूल खुद यह कहता था कि वो तो अली की वजह से वापस आया है, तो राहूल का तो खुद का ही कोई तक वान बात के रूबिना की जगा वो खुद को विणर देखती थी इस बात को निक्की तमबोली ने कहा है उन्होंनी ये भी बताय कि वॉसीक वीडियो और गर के अंदर जो उन्होंने स्टैनल लिया वो भले ही शो की हो सलमान खान को बत्तमीजी लगती हो लेकिन बाहर आके लोगों ने उनको बहुत जादा अप्रिशेट किया है आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे राहुल और निकी की दोस्ती पर और निकी खुद को विनर देखती थी इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट जरूर कीजेगा